इस साल बहुत अनफॉर्चुनेट सा एक्सीडेंट हुआ हज यात्रियों के साथ, बिकॉज 1300 से ज़्यादा जो पिलग्रिमेजेस थे उनकी डेथ हो गई हज यात्रा के दौरान। उसी उसी कॉन्टेक्स्ट में द हिंदू न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल आया हुआ है, तो आज हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे। देखिए, इस साल लगभग 20 लाख लोग हज यात्रा के लिए गए थे। देखिए, हज यात्रा पे जाना हर मुस्लिम के लिए बहुत ज़रूरी होता है जो कि स्वस्थ होता है और फाइनेंशियली अफोर्ड कर सकता है, क्योंकि जो इस्लाम के पांच पिलर हैं उसमें से हज यात्रा एक मानी जाती है। प्रोफेट मोहम्मद जी ने भी सिक्स थर्टी टू से पहले ही जन्नत गए थे, उससे पहले माना जाता है कि उन्होंने यात्रा की थी, इसलिए इस यात्रा को बहुत ज़्यादा ज़रूरी माना जाता है। देखिए, हज यात्रा के लिए जो नॉर्मल कैलेंडर हम लोग यूज़ करते हैं वो यूज़ नहीं किया जाता है। इसके लिए लूनर कैलेंडर का यूज़ किया जाता है और जो लूनर कैलेंडर होता है उसके हिसाब से हर साल जो हज यात्रा का टाइम होता है वो 11 दिन पहले हो जाता है, 11 डेज पहले हो जाता है। और इस साल जो हज यात्रा का टाइम था वो जून महीने के सेकंड वीक में था और उस समय वहां पे टेम्परेचर 50 डिग्री के आसपास, कभी-कभी 50 डिग्री से ज्यादा भी होता है। सऊदी गवर्नमेंट जो है उन्होंने कोटा फिक्स किया हुआ है हर कंट्री में जो मुस्लिम्स की पॉपुलेशन होती है उसके हिसाब से, और इस साल लगभग ग्यारह अठारह लाख लोगों को, 18 लाख लोगों को वीजा दिया गया था। लेकिन हज यात्रा में कितने लोग गए? 20 लाख लोग गए। इसका मतलब 2 लाख लोग वहां पे एक्स्ट्रा थे। सऊदी गवर्नमेंट का यह कहना है कि जो 300 के आसपास डेथ हुई हैं, इनमें से 85% डेथ उन लोगों की हुई है जिन्होंने वहां पे अनऑथराइज्ड एंट्री किया था। जो यूजुअली वीजा लेके जाते हैं उनके लिए सभी अरेंजमेंट वहां पे किए गए थे और उनकी डेथ नहीं हुई है। अगर किसी की डेथ हुई भी है तो फिर वो अरेंजमेंट की वजह से नहीं हुई है, या तो वो ओल्ड एज की वजह से हो गई होगी या किसी और रीजन की वजह से जो हेल्थ इश्यूज किसी को होंगे। तो थोड़ा सा आपको हज यात्रा के रूट के बारे में इंफॉर्मेशन दे देता हूं। तो जो पहला दिन होता है बेसिकली, तो वहां पे तो आप जाते हो, आपके जो कपड़े वगैरह चेंज करते हो, जिस तरह का वहाँ पे कपड़े पहनाए जाते हैं बहुत सिंपली फाइव वे में। फिर आपकी जो यात्रा वो है मैक्का से शुरू होती है मीना तक, और 8 किलोमीटर की ये यात्रा होती है। आप रात को मीना में ही रुकते हो। सुबह अर्ली मॉर्निंग आपकी यात्रा शुरू होती है कहाँ तक? अराफात तक। तो ये 14.4 किलोमीटर की जर्नी होती है जो कि आप अराफात तक जाते हो। अराफात में जाना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि प्रोफेट मोहम्मद ने जो अपना लास्ट सरमन दिया था वो अराफात के अंदर ही दिया था। तो यहाँ पे आप बेसिकली सनसेट तक रुकते हो। सनसेट के बाद अपनी आप जर्नी शुरू करते हो और आप पहुंचते हो मुजदलिफा। तो यहाँ पे आप बेसिकली रात को रुकते हो और फिर अगले दिन सुबह सुबह आप मुजदलिफा से अपनी जर्नी स्टार्ट करते हो। थर्ड डे में आप पहुंचते हो मीना दोबारा से। मीना में एक दीवार है और वहाँ पे 7 पत्थर के छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं, आप उस दीवार के ऊपर फेंकते हो क्योंकि ऐसा माना जाता है कि वहाँ पे शैतान आए थे और उस शैतान को भगाने के लिए जो अब्राहम हैं उन्होंने उनके ऊपर पत्थर फेंके थे। तो ये सेरेमनी वहाँ पे की जाती है। उसके बाद कुछ लोग मीना में ही 1-2 दिन रुक जाते हैं। कुछ लोग जो है, मतलब ऐसे तो मोस्टली लोग जाते हैं, वो मैक्का में जाते हैं और वहाँ के मस्जिद में जो काबा है, जो कि वो ब्लैक स्टोन है, उसकी परिक्रमा करते हैं और यहाँ पे आपकी जर्नी वैसे तो ख़त्म हो जाती है, लेकिन कुछ लोग मैक्का के बाद जो है मदीना में भी जाते हैं, क्योंकि मदीना में प्रोफेट मोहम्मद जी की वो कब्र है, कुछ लोग वहाँ पे भी जाते हैं, लेकिन वो इस हज यात्रा का इंटीग्रल पार्ट नहीं है। अगर आप जाना चाहो तो जा सकते हो। देखिए अब सवाल उठता है कि ये जो अनऑथराइज्ड पिलग्रिम्स हैं ये कौन है? देखिए सऊदी अरेबियन गवर्नमेंट के लिए जब वीज़ा के लिए अप्लाई करते हो हज यात्रा के लिए, तो ये सस्ती प्रोसेस नहीं है। थ्री थाउजेंड डॉलर आपको पे करना पड़ता है इसके लिए, मतलब आपको कई लाख रुपए देने पड़ते हैं, लेकिन सबके पास तो इतना पैसा नहीं होता है। तो कई बार क्या होता है, कुछ जो नेबरिंग कंट्री होती है जैसे सऊदी, जैसे इजिप्ट हो गया, जॉर्डन हो गया, यहाँ से कुछ लोग जो है वो एजेंट को अप्रोच करते हैं और एजेंट उनको कहता है कि मैं आपको सस्ते में आधे रेट में ही आपको मैं भेज सकता हूँ। तो कई बार लोग उनके थ्रू भी किसी इलीगल रूट से आते हैं, लेकिन जिसके पास लीगल डॉक्यूमेंट नहीं होता है उनको बेसिकली मैक्का में एंट्री नहीं मिलती है। लेकिन एजेंट को एक बार आपने पैसा दे दिया तो फिर वो आपको किसी तरह की सुविधा नहीं देते हैं, क्योंकि मैक्का में आपको डायरेक्ट एंट्री नहीं मिलती है अथॉरिटी के थ्रू, तो इसीलिए लोग कई बार ऑल्टरनेटिव रूट लेते हैं अथॉरिटी से बचने के लिए। और उस रूट के ऊपर कोई सुविधाएं नहीं होती हैं, कोई एम्बुलेंस नहीं होती है, कोई बस नहीं होती है, आ, कोई आपको टेंट नहीं मिलते हैं। यूजली जो अराफात होता है वहाँ पे बहुत सारे एसी वाले एयर कंडीशन टेंट लगे होते हैं, लेकिन क्योंकि आप डेजर्ट के थ्रू जाते हो अथॉरिटी से बचने के लिए, क्योंकि आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट नहीं है, तो उस वजह से वहाँ पे लोगों की डेथ हो जाती है, क्योंकि कई किलोमीटर तक आपको पैदल चलना पड़ता है, धूप बहुत होती है, सुविधाएं होती नहीं हैं, तो बीच में लोगों की डेथ हो जाती है। एक तो होते हैं ये वाले जो पिलग्रिम्स होते हैं, दूसरे होते हैं जो कि वहाँ पे काम कर रहे होते हैं, जैसे इंडिया से, बांग्लादेश, पाकिस्तान, यहाँ से बहुत सारे लोग Saudi Arabia के अंदर काम करते हैं। तो क्योंकि ये वहाँ पे ऑलरेडी से काम करते हैं और ये बहुत जो महंगी फीस अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, तो ये लोग वहीं से बेसिकली विजिट करने की कोशिश करते हैं, जो कि ब्लू कॉलर वर्कर्स होते हैं। कई बार ऐसा होता है कि लोग हज यात्रा करने से कुछ समय पहले ही विजिट का वीजा ले लेते हैं, यानी कि टूरिस्ट वीजा ले लेते हैं, और टूरिस्ट वीजा के बहाने फिर बाद में वो हज यात्रा के अंदर एंट्री कर जाते हैं। लेकिन क्योंकि इनके पास प्रॉपर विजिट के लिए डॉक्यूमेंट नहीं होते हैं, तो ये लोग भी ऑल्टरनेटिव रूट ले लेते हैं। तो इस वजह से ये लोग लीगल रूट फॉलो करने के बजाय, जो कि आपका यूजुअली अराफत जो डेजर्ट है यहाँ से शुरू होता है और आगे तक जाता है, ये लोग ऑल्टरनेटिव रूट लेना पसंद करते हैं, जो कि काफ़ी डेंजरस तो होता ही है, यहाँ पे सुविधाएं भी नहीं होती हैं, तो इस वजह से यहाँ पे डेथ हो जाती है। तो सऊदी गवर्नमेंट का बेसिकली यही कहना है कि देखो भाई, जो लीगल डॉक्यूमेंट ले गए गए थे उनको कोई दिक्कत हुई नहीं है, उनको होती भी नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है कि पहली बार यहाँ पे डेथ हुई है। नाइनटीन नाइन्टीज़, nineteen ninety four, nineteen ninety six, two thousand and three यहाँ पे डेथ हुई है। आ, कुछ साल पहले 2006 में आ, जो मैका है वहाँ पे जो हरम है जहाँ पे लोग इकट्ठे होते हैं, वहाँ पे भगदड़ मची थी और उस समय भाई बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई थी। लेकिन उसके बाद अरेंजमेंट थोड़े बेटर किए गए हैं, सड़कें चौड़ी कर दी गई हैं, नए फ्लोर्स ऐड कर दिए गए हैं। यूजली मैका विजिट करने वाले जो लोग होते हैं उनको बहुत अच्छा अरेंजमेंट दिया जाता है।
लेकिन जब भीड़ से ज़्यादा लोग हो जाते हैं तो अथॉरिटी आपको मेंटेन और प्रॉपरली नहीं कर पाती है। इस बार जो है इंडिया में आपको देखने को मिला हथरस के अंदर जो हुआ है, है ना, बहुत कम लोगों की परमिशन दी थी, बहुत ज़्यादा लोग आ गए थे, तो जो ऑर्गेनाइजर्स थे वो प्रॉपरली नहीं कर पाए, भगदड़ मच गया और उसकी वजह से वहाँ पे डेथ हो गया है। तो ये थोड़ा सा इस टॉपिक के बारे में इतना ही हम लोग डिटेल में जाएंगे, एग्जाम में इससे ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो अगर आपको वीडियो ठीक ठाक लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो, अच्छी अच्छी current affairs की न्यूज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you, जय हिंद।